आज हम लोग कस्टम विजुअल के बारे में डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि अगर मोर देन फाइव एट्रीब्यूट हैं तो फिर कंपोजिशन विजुअल सेगमेंट के लिए हम लोग ट्री मैप का यूज करते हैं। तो इस ट्री मैप को हम लोग एक वर्ड क्लाउड क्रिएट करना चाहते हैं for the analysis of this particular tree map. तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले एक सीट, न्यू सीट क्रिएट कर लेते हैं, उसको हम लोग रीनेम कर देते हैं वर्ड क्लाउड से, वर्ड क्लाउड। हम लोग जैसे सपोज फाइंड आउट करना चाहते हैं, हम लोग एक वर्ड क्लाउड क्रिएट करना चाहते हैं about the production of different manufacturer के लिए एक वर्ड क्लाउड क्रिएट करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम मैन्युफैक्चरर को मैन्युफैक्चरर को सेलेक्ट कर लेते हैं, फिर कंट्रोल की से होल्ड डाउन कर लेते हैं, फिर सेलेक्ट करते हैं मेजर सेक्शन में नंबर ऑफ रिकॉर्ड। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो आउट ऑफ 24 विजुअल हैं, आपको इसमें आपको कोई भी वर्ड क्लाउड का विजुअल नहीं होगा। तो जब आपको tableau में जो 24 अवेलेबल विजुअल्स हैं अगर वो नहीं है और हमको वर्ड क्लाउड क्रिएट करना है, तो जो हम लोग जो अवेलेबल विजुअल से कन्वर्ट करके दूसरा विजुअल क्रिएट करते हैं उसी को हम लोग कस्टम विजुअल करते हैं, कहते हैं। तो जो वर्ड क्लाउड कस्टम विजुअल है वो tableau में कैसे क्रिएट करते हैं उसको देखते हैं। तो हम पहले ट्री मैप को सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हमने ट्री मैप को सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आप मार्क सेल्फ से आएंगे तो यहाँ पर आपको ये ऑटोमेटिक का यहाँ पर शो हो रहा है। तो यहाँ पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे आप, इसके बाद आप टेस्ट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप टेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको एज इट इज सिमिलर इसकी तरह आपको वर्ड क्लाउड की तरह दिखेगा, जहां पर each colour and each size of the word actually display the number of production. यहाँ पर आपको जो each colour and each size of the word display the number of production. यहाँ पर टोयोटा है तो सब टोयोटा का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होगा क्योंकि यहाँ पर ये ज़्यादा साइज में बड़ा है एंड डार्क है कलर। तो कस्टम चार्ट पर कैसे वर्क करते हैं और उसको कैसे, उसका क्या कॉन्सेप्ट है tableau में, उसको हमने बताया। कस्टम चार्ट वो चार्ट होंगे जो आपको आउट ऑफ 24 विजुअल में अवेलेबल नहीं रहेंगे। और अदर कस्टम चार्ट के बारे में हम लोग डिटेल से डिस्कस करेंगे जब हम लोग दूसरे कस्टम चार्ट को क्रिएट करेंगे। यहाँ पर हमने देखा कन्वर्ट, कन्वर्ट कैसे, यहाँ पे कैसे कन्वर्ट करते हैं अपने ट्री मैप को। यहाँ पर हम ऑटोमेटिक का यहाँ पर जाते हैं, उसको टेस्ट में कन्वर्ट कर देते हैं तो हमारा ये वर्ड क्लाउड में क्रिएट वो, वो कन्वर्ट हो जाता है। आफ्टर कन्वर्टिंग हम लोग मोर इन्फॉर्मेशन गेन, गेन कर लेते हैं और एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन करते हैं।
जब हम लोग अदर कस्टम चार्ट और के बारे में डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर हम लोग एडवांस ऑप्शन का भी यूज करेंगे for the visualization and other option. But अभी के लिए इस वीडियो में जो हमने वर्ड क्लाउड कस्टम चार्ट का है यहीं पर है, इतना ही है। और तब तक के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दूसरे कस्टम चार्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।